Hello students, this is the third part of Origin And Evolution Of Earth. तो इसमें हमने प्लेनेट कैसे बने, उसके बाद स्टार्स कैसे बने, वो सब हमने पढ़ा। अब इसमें इसका लास्ट टॉपिक है सोलर सिस्टम। देखिए सोलर सिस्टम के अंदर सबसे पहली बात, ये हमारे प्लेनेट्स हैं, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. हम देखेंगे कैसे कैसे ये बने, क्या क्या इनका फॉर्म्स हैं, क्या क्या इनका वॉल्यूम्स है, क्या इनके अंदर डिफरेंसेस हैं। तो मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, इनको हम कहते हैं इनर प्लेनेट। क्या बोलेंगे? Inner planet. Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, ये होते हैं हमारे आउटर प्लेनेट। तो इन दोनों के बीच का, मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर के बीच में एस्ट्रॉइड्स बनते हैं, ठीक है। तो इनर प्लेनेट या फिर हम टेरेस्ट्रियल प्लेनेट्स भी इनको बोलते हैं। These are also known as the earth like planet. जो इनर प्लेनेट्स होते हैं ये also known as the earth like planet, ठीक है। आउटर प्लेनेट जो होते हैं इनको जोवियन यानी जुपिटर लाइक प्लेनेट भी बोलते हैं। ये थिक होते हैं, इनके अंदर हाइड्रोजन एंड हीलियम होता है, इनका आकार जो है वो बड़ा होता है, ठीक है, बिग इन साइज। तो इनर प्लेनेट एक बार हम यहाँ देखेंगे, कहते हैं these are formed by rocks materials, rocks and metals. Rocks और मेटल से ये फॉर्म होते हैं। इनकी जो डेंसिटी होती है रिलेटिवली हायर, डेंसिटी क्या होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। वॉल्यूम, अब वॉल्यूम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे मरकरी। मरकरी का वॉल्यूम बताया six point zero eight three into ten raise to power ten cubic kilometre, which is only five point four percent is earth's volume, यानी कि अर्थ के वॉल्यूम का 5.4% जो है वो मरकरी का वॉल्यूम है। वीनस कहता this is slightly smaller than earth with a volume of nine point three eight into ten raise to power eleven kilometre per cubic, ठीक है। कहता स्लाइटली स्मॉलर, छोटा है किससे? अर्थ से, जिसका वॉल्यूम है nine point three eight into ten raise to power eleven kilometre, that is eighty six percent of earth volume, earth के वॉल्यूम का 86% पार्ट्स। अब आता है earth. Earth is the largest of the four inner planet, although it is nothing compare to the gas giants. जो गैस जो जायंट्स होते हैं, यानी कि जो हमारे जो आउटर प्लेनेट्स हैं, हालांकि इनके कंपैरिजन में छोटा, लेकिन जो इनर प्लेनेट है उनमें सबसे बड़ा प्लेनेट है। इसका जो वॉल्यूम है one point zero eight into ten raise to power twelve. Mars, Mars is actually a Actually a rather smaller planet with a volume of 1.6 into 10 raised to power 11 cubic kilometer. It is only 15% of Earth volume. Okay, अब आता आउटर। देखिए ये जो हमने वॉल्यूम्स जो बताया है प्लेनेट्स का, इनको आप बहुत ध्यान से करेंगे, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आउटर प्लेनेट, आउटर प्लेनेट में क्या है? जुपिटर। देखिए Jupiter is the largest planet in our solar system. हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह है कौन सा है? जुपिटर, जिसको बृहस्पति भी हम कहते हैं। It has a radius almost 11 times the size of Earth. पृथ्वी के रेडियस से 11 गुना बड़ा, 11 times. It has 50 known moons and 17 waiting to be confirmed. इसके 50 जो है वो नॉन, जिनको जो खोजे जा चुके हैं वो मून है, उपग्रह है, और 17 जो है वेटिंग में है कंफर्म होने की। ठीक है, अगर देखा जाए तो 67 जो है वो टोटल मून जो हम काउंट करते हैं जुपिटर के लिए। अब आता है Saturn. It is about 9 times Earth radius. इसका रेडियस कितना अर्थ से? 9 टाइम्स, 9 गुना ज़्यादा है। बाय द लार्ज रिंग्स, इसके अंदर क्या है? रिंग्स, बहुत बड़े बड़े छल्ले, वलय। ठीक है, तो अगर रिंग्स प्लेनेट के नाम से भी पूछे तो आंसर क्या होगा आपका? सैटर्न होगा। लेकिन क्या था, how they formed is unknown. आज तक भी ये एक मिथ्या बनी हुई, जो वलय जो पड़े हैं, जो रिंग्स जो सैटर्न के अंदर हैं वो कैसे बने हैं। ठीक है, it is it has 53 known moons. इसके 53 जो मून्स है वो नॉन है और 9 जो है वो वेटिंग में है। ठीक है, यानी कि टोटल कितना हो गया आपका इनका 62 almost. Uranus, Uranus has a radius about the 4 times. Uranus का रेडियस कितना है वो 4 टाइम्स है। It is the only planet tilt on its sides, अपने अक्ष पे अपनी तरफ ये झुका हुआ है। And also rotate backward relative to the every planet, backward विपरीत दिशा में घूमता है। ठीक है, उसके बाद कहता है implying a huge collision disrupted it a long ago and it has the 27 moon. इसके 27 मून हैं। देखिए यूरेनस के बारे में क्या बताया, रेडियस 4 गुना ज़्यादा है पृथ्वी से, अपने ही अक्ष पे अपने ही दिशा में झुका हुआ है और रोटेट करता है। 27 इसके मून से। उसके बाद आता है आपका Neptune. It has also a radius about the 4 time. इसका रेडियस भी लगभग 4 गुना है किससे, पृथ्वी से। और इसके जो मून है वो कितने हैं, 13 इसके मून हैं। और 1 मून जो है वो इसका अभी अवेटिंग में, जो कंफर्म नहीं हुआ है। अब हम देखते हैं time of the planets formation, कि प्लेनेट का जो फॉर्मेशन हुआ उनकी टाइमिंग क्या थी। देखिए all planet are formed in the same time period, जितने भी प्लेनेट बने थे सभी एक ही टाइम पीरियड के अंदर बने थे, पहली बात। सेकंड थिंग क्या है, वो टाइम क्या था, 4.6 बिलियन ईयर्स एगो। सभी प्लेनेट कब बने, 4.6 बिलियन। हमारा अर्थ की हम टाइम पूछते हैं तो अर्थ कब बना, 4.6 बिलियन ईयर्स एगो।
ठीक है, मून, उसके बाद इनका मून क्या है, 4.4 बिलियन ईयर्स एगो। ठीक है, अब मून क्या है, by the process of big splat and the giant impact. Moon कैसे बना, बिग स्प्लैट इंपैक्ट से और जायंट इंपैक्ट। देखिए क्या होता है, जैसे कि हमारा अर्थ है, अर्थ के पास एक अनदर बॉडी है, ठीक है, तो ये अनदर बॉडी इसके पास में आया तो इसमें क्या हुआ, कोलिजन स्टार्ट हुआ। अब कोलिजन स्टार्ट हुआ तो इसके सम पार्ट्स, कुछ पार्ट्स निकल के इसमें से टूट गया, और वो पार्ट जो टूटा हुआ पार्ट था, जो सेपरेटेड पार्ट था, उसको हमने क्या कहा, मून कहा। देखिए ये अर्थ है, मान लीजिएगा यहाँ से इसका एक कोलिजन हुआ, कोलिजन होने के बाद ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट इसका निकल के यहाँ पे आ गया। ये क्या है, ये ब्रोकन पार्ट है। तो बताया जाता है कि अर्थ और उसका जो ब्रोकन पार्ट, जो मून है, उनके बीच का जो पार्ट है उसको हम आज क्या बोलते हैं, पैसिफिक ओशंस बोलते हैं। अब आता है evolution of the earth. Evolution of earth ये टू टाइप से होता है, evolution of lithosphere and the evolution of atmosphere. ठीक है, अब लिथोस्फीयर का प्रोसेस कैसे हुआ, ये लिथोस्फीयर कैसे बना, प्रोसेस ऑफ एक्रेशंस। इसमें क्या है, जो हैवियर मटेरियल्स हैं वो कोर के अंदर चला गया और जो लाइट मटेरियल्स है वो आउटर में आ गया। ठीक है, this was caused by the density of materials. भाई डेंसिटी के भी यहाँ पे हुआ है, जिसकी डेंसिटी ज़्यादा थी तो वो नीचे की तरफ आ गया, जिसकी डेंसिटी कम थी वो कहाँ आ गया है, ऊपर की तरफ हो गया। ठीक है, यानी कि वो आउटर में चला गया और ये कोर में आ गया। अब आता है evolution of atmosphere and the hydrogens. ठीक है, इसके थ्री स्टेप्स हैं। फर्स्ट स्टेप है loss of the primordial atmosphere by the solar winds. इसमें क्या हुआ था, किस चीज का लॉस हुआ, हाइड्रोजन एंड हीलियम का। सेकंड आता contribution by the interior of the earth, degassing. ठीक है, अर्थ डीगैसिंग। डीगैसिंग क्या होता है, upliftment of the gases from earth interior. Earth के इंटीरियर से गैसेज जो है वो अपलिफ्ट करती हैं ऊपर की तरफ, सरफेस की तरफ। वो किससे होगा, due to the volcanic eruptions, earthquake. ठीक है, तो गैसेज, गैसेज से क्या, डीगैसिंग में गैसेज आता है और इसका वाटर वेपर आता है। थर्ड क्या है, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, इसके अंदर कार्बन क्वांटिटी स्टार्ट स्टेबलाइजिंग और मिनिमाइज। इसमें क्या हुआ, देखिए सबसे पहले क्या था, कार्बन की जो क्वांटिटी थी वो ज़्यादा थी। फोटोसिंथेसिस की वजह से क्या हुआ, कार्बन की क्वांटिटी जो है वो कम होती चली गई और ऑक्सीजन जो है उसका लेवल जो है वो इंक्रीज होता होना स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो ये था आपका Evolution Of Earth. इसी के साथ ही ये आपका टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। Thank you and have a nice day.